Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
तो देखो इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, सबसे पहले हमें एक potentiometer की क्या दे रखी है, आपकी कुछ थ्योरी दे रखी है कि हाउ इट वर्क, ठीक है। क्वेश्चन आपका स्टार्ट होता है यहाँ से कि देखो एक potentiometer है जिसका with a cell of EMF 2 volt, ठीक है, उसके potentiometer का सेल है जिसका EMF कितना है 2 वोल्ट है और उसका internal resistance कितना है 0.4 ओम है। उसको हम यूज कर रहे हैं across a wire AB a standard cadmium. अब हम क्या काम कर रहे हैं कि standard cadmium सेल है जिसका EMF कितना है 1.02, वो हमें वो हमें बैलेंसिंग पॉइंट दे रहा है at 66 centimetre length of wire पे, ठीक है। हमने क्या काम किया, the standard cell is then replace by cell of unknown EMF E, जिसकी internal resistance क्या है स्मॉल r है। The balance point found similarly turn out to be 88 centimetre length of the wire, ठीक है। The length of the potentiometer wire is 1 metre दे रखा है। तो हमें फर्स्ट पार्ट में पूछना है, हमें वैल्यू ऑफ ई बताना है, ठीक है। तो देखो हमारे पास क्या है, हमारे पास एक potentiometer वायर है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, एक potentiometer वायर है जिसको मैंने नाम दे दिया ए बी। इसकी लेंथ क्या है, मतलब लेंथ ऑफ ए बी कितना है, वो आपका है 1 मीटर, या फिर मैं इसको बोल सकता हूँ 100 सेंटीमीटर बोल सकता हूँ, ठीक है। अब हमें क्या दे रखा है कि cadmium सेल है जो कि जिसका EMF कितना है 1.02 वोल्ट, उसका बैलेंसिंग लेंथ कितना है 66 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं क्या काम कर रहा हूँ, मैं यहाँ से एक सेल को कनेक्ट कर रहा हूँ विद द गैल्वेनोमीटर, ठीक है। और यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, बैलेंसिंग लेंथ मिल रही है। तो L1 हमारे पास कितना है, L1 की जो वैल्यू है वो है आपकी 66 सेंटीमीटर, ठीक है। और हमने क्या किया, नेक्स्ट पार्ट में हमने क्या काम किया, हमने एक अननोन EMF E कनेक्ट किया और उस विद विद internal resistance R, तो उस कंडीशन में E विद internal resistance R हमने कनेक्ट किया, तो उस कंडीशन में हमको बैलेंसिंग लेंथ कहाँ मिली, L2 पे नहीं मिली, जिसकी वैल्यू कितनी गिवन है, वो हमें गिवन है 88 सेंटीमीटर, ठीक है। तो L2 कितना है, वो आपका 88 सेंटीमीटर है। तो हम कह सकते हैं फर्स्ट पार्ट से कि 1.02 वोल्ट कितनी लेंथ पे बैलेंस हो रहा है, 66 सेंटीमीटर पे बैलेंस बैलेंस हो रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि 66 सेंटीमीटर किसके इक्विवेलेंट है, वो आपके इक्विवेलेंट है 1.02 वोल्ट के इक्विवेलेंट है, क्योंकि बैलेंस कर रहा है। बैलेंस करने का मतलब क्या है, यहाँ से कोई भी करंट नहीं जा रहा है, मतलब कि इंटरनल, मतलब कि जो ए बी के अक्रॉस, जो ए जे के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो इसका EMF होगा, ना कि इसका internal resistance को कोई मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। इसको हटा सकते हैं, ठीक है। तो 66 सेंटीमीटर किसके इक्विवेलेंट है, 1.02 वोल्ट के इक्विवेलेंट है।
ठीक है। फिर आपका जो, फिर आपका जो बैलेंसिंग लेंथ है वो क्या, कितने पे आ रहा है, 88 सेंटीमीटर पे। तो हम कह सकते हैं कि 88 सेंटीमीटर किसके इक्विवेलेंट है, ई वोल्ट के इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि 1 सेंटीमीटर कितने वोल्टेज को बैलेंस कर रहा है, हम यहाँ इस वाले इक्वेशन से निकाल सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन से। तो हम कह सकते हैं कि वन सेंटीमीटर कितने पोटेंशियल को बैलेंस कर पा रहा है, वो आपका है one point zero two divided by sixty six volt, ठीक है। तो अब 88 सेंटीमीटर कितनों को पोटेंशियल को ड्रॉप कर, मतलब बैलेंस करेगा, वो आपका ई है, जिसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, ई इज इक्वल टू आपका जाएगा 88 into one point zero two divided by sixty six, ठीक है। तो आप सॉल्व करोगे तो इलेवन एट जा, इलेवन सिक्स जा, टू फोर जा, टू थ्री जा, तो ये आपका आ जाएगा, कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा four point zero eight divided by three which is equal, तो ये आपकी हो जाएगी वन पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट हमारा हो जाएगा। मतलब कि हमारी जो ई की वैल्यू आएगी वो हमारी वन पॉइंट थ्री सिक्स वोल्ट आएगी, ठीक है। अब हम क्या काम करेंगे, बी पार्ट पर जाएंगे। तो देखो बी पार्ट में हमें क्या कह रहा है कि if the resistance is connected across the cell E the balancing length will be, ठीक है। हमने क्या काम किया, रेसिस्टेंस हमने कनेक्ट कर दिया across the cell E, the balancing length will बताना है कि बैलेंसिंग लेंथ, तो देखो अब हमें बताना है कि बैलेंसिंग लेंथ जो है हमारी डिक्रीज करेगी या इंक्रीज करेगी। तो हमने क्या काम किया है, हमने इस ई, ई का कुछ internal resistance आर था, इसके अक्रॉस हमने क्या काम किया, एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो होगा क्या, यहाँ से अब एक करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देगा, मतलब कि इस सर्किट में, इस सर्किट में करंट फ्लो करेगा आई, ठीक है। तो आई फ्लो करेगा तो मैं कह सकता हूँ कि आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वो आपकी हो जाएगी E by R plus small R. Small R क्या है हमारे, internal resistance बैटरी हो जाएगी, ठीक है। अब हमारे जो टर्मिनल है, ये हमारा पी है, ये हमारा क्यू है, तो हमारा पी क्यू के अक्रॉस जो ई एम एफ हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, देखो तो हमारा जो, अ, ई एम एफ हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ई, मतलब potential drop across P Q क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा E minus I into small R, जिसकी वैल्यू हो जाएगी ई माइनस आई की वैल्यू कितनी, E by R plus small R, ठीक है, इंटू आर। तो इसको सॉल्व करोगे तो ई यहाँ पे आ जाएगा क्या, R plus R minus small R divided by R plus R हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब कि potential drop across P Q की जो वैल्यू हो जाएगी वो आपकी आ जाएगी E R by R plus small R हो जाएगी, ठीक है। जो कि क्या है, वी पी क्यू हमारा क्लियरली ये जो क्वांटिटी है ये लेस देन वन है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं वी पी क्यू क्या होगा, वो हमारा लेस देन ई हो जाएगा।
ठीक है। तो इस कंडीशन में P पॉइंट हमारा, अगर ये P पॉइंट है तो ये भी क्या हो जाएगा, P पॉइंट हो जाएगा। और ये अगर Q पॉइंट है बैलेंसिंग पॉइंट में, अगर हमारा कोई भी करंट यहाँ से फ्लो नहीं कर रहा है तो ये भी क्या हो जाएगा, Q पॉइंट हो जाएगा। तो हमारा जो VPQ है वो लेस देन E है, मतलब कि अब हमारा क्या हो रहा है कि A J हमारा जो बैलेंसिंग जो पोटेंशियल है वो हमारा क्या हो रहा है, E हमारा डिक्रीज कर रहा है। तो हमें क्या काम करना पड़ेगा, इस, इसको हमें इधर शिफ्ट करना पड़ेगा, तभी हमारा क्या होगा, बैलेंसिंग लेंथ है। क्योंकि अब हमको क्या काम करना है, हमें कम पोटेंशियल डिफरेंस को बैलेंस करना है। तो हमारा जो लेंथ है वो हमारी क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी, ठीक है। तो बी पार्ट का आंसर क्या होगा, लेंथ विल डिक्रीज, ठीक है। अब हम क्या काम करेंगे, इसके थर्ड पार्ट को देखेंगे। कहना चाह रहा है कि the reading of potentiometer if a four volt battery is use instead of E, ठीक है। अब हम क्या काम करेंगे, तो देखो अब सी पार्ट में हमसे बोल रहा है कि the reading of potentiometer if a four volt battery is use instead of E. तो हमें बताना है कि रीडिंग ऑफ potentiometer क्या होगा, डिक्रीज करेगी, इंक्रीज करेगी, बताना है, ठीक है। तो हमने क्या काम किया, फोर वोल्ट की हमने क्या काम किया, सेल हमने कनेक्ट कर दिया जिसका कुछ internal resistance आर होगा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, क्योंकि देखो क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा था, तो क्वेश्चन में हमको दे रखा था कि आ, हम क्या काम करेंगे, टू वोल्ट की बैटरी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो टू वोल्ट की बैटरी हम यूज़ कर रहे हैं और उसका internal resistance कितना है, पॉइंट ज़ीरो फोर। तो हमने क्या काम किया, इसको कनेक्ट कर रखा है किससे, एक टू वोल्ट की बैटरी से जिसका internal resistance कितना है, पॉइंट फोर ओम है, ठीक है। तो अगर मैं इसको निकालना पड़े कि potential drop across A B निकालना है मेरे को, ठीक है, मेरे को क्या काम करना है, potential drop across A B निकालना है। तो बैलेंसिंग लेंथ में तो इसके थ्रू जो करंट होगा वो क्या होगा, वो आपका जीरो होगा। तो करंट केवल केवल इस सर्किट से ऐसे फ्लो करेगा, ठीक है। तो करंट की वैल्यू आपकी आ जाएगी two divided by point four plus A B का रेजिस्टेंस कितना है, ए बी का रेजिस्टेंस आपका है, ए बी का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ ए बी का ये रेजिस्टेंस होगा आर ए बी, ठीक है। तो अगर मेरे को ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है तो वो कितना हो जाएगा, वी अक्रॉस ए बी वो कितना हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा two by point four plus R A B into क्या हो जाएगा, आर ए बी। तो अगर आप ध्यान से देख रहे हो जो आपका वी ए बी है वो क्या है, लेस देन टू वोल्ट है, क्योंकि देखो टू वोल्ट तो हमारे मैक्सिमम लग ही रहा है, तो यहाँ पे कुछ पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस हो जाएगा, तो मतलब बचाओ जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो हो जाएगा, वो आपका ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप हो जाएगा। तो मतलब कि potential drop across A B क्या होगा, लेस देन टू है। तो, तो बैलेंस करने के लिए हमें कितना पोटेंशियल चाहिए, फोर वोल्ट चाहिए, और लेकिन हमारे पास बैलेंस ए बी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, टू वोल्ट है। तो मतलब कि हम देख पा रहे हैं कि हमारा जो बैलेंसिंग मतलब ई एम एफ है, ई एम एफ ऑफ बैटरी है, वो ग्रेटर है पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस वायर। तो इस केस में हमारा क्या आएगा, कोई भी डिफ्लेक्शन मतलब नल पॉइंट नहीं आएगा, ठीक है, ठीक है। तो हमारा क्या होगा, नल पॉइंट हमारा नहीं आएगा, मतलब, ठीक है।